आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि अभ्यस्त का विलोम शब्द क्या होता है और इसका अर्थ क्या होता है, और साथ में हम कुछ उदाहरण वाक्यों से भी इसे और अच्छे से समझेंगे। तो सबसे पहले अभ्यस्त का अर्थ समझते हैं। अभ्यस्त का अर्थ होता है जिसको किसी चीज़ को करने का अभ्यास हो, प्रैक्टिस हो। तो अभ्यस्त का अर्थ हुआ अभ्यास करने वाला, अच्छी तरह सीखा हुआ या जिसने अभ्यास किया हुआ हो, यानी कि जिसको किसी चीज़ को करने का एक्सपीरियंस हो। तो अभ्यस्त का विलोम शब्द यानी कि विपरीतार्थक शब्द होगा अनभ्यस्त। और अनभ्यस्त का अर्थ होता है जो किसी काम में प्रशिक्षित नहीं है या जिसका उस कार्य में अनुभव न हो, यानी कि जिसको उस कार्य का एक्सपीरियंस ना हो, उसे हम अनभ्यस्त कहते हैं। तो आइए अब हम अभ्यस्त और अनभ्यस्त को कुछ उदाहरण वाक्यों से समझें। जैसे कि आप ये कह सकते हैं कि वह एक अभ्यस्त खिलाड़ी है और हर मैच में शानदार प्रदर्शन करता है। इसका उल्टा आप कह सकते हैं वह एक अनभ्यस्त खिलाड़ी है और हर मैच में अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाता। या फिर आप कह सकते हैं अभ्यस्त शेफ ने यानी कि अभ्यस्त रसोइये ने खाने की स्वादिष्ट डिश तैयार की। तो इसका उल्टा आप कह सकते हैं अनभ्यस्त शेफ ने खाने की डिश तैयार करते समय, खाना बनाते समय कई समस्याओं का सामना किया।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।